हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको ऐसा herbal shampoo बताने वाली हूँ, जिसके बारे में आपने शायद ही सुना होगा। ये आपके बालों के लिए बहुत ही बेहतर shampoo है। आपके बालों की ऑलमोस्ट सारी प्रॉब्लम इससे सोल्व हो जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको तीन मेन इंग्रेडिएंट्स लेने हैं, जैसे कि आंवला, रीठा और शिकाकाई। ये तीनों चीज़ें आपको आपके बाल के लेंथ, बालों की लेंथ के हिसाब से लेनी है। मेरे बाल मीडियम है तो मैं छः से सात रीठा ले रही हूँ, चार से पाँच शिकाकाई ले रही हूँ और थोड़े से आंवले, ड्राई आंवले। ये तीनों चीज़ें एक बाउल में ले लीजिए। फिर इसमें मिलाइए एक चम्मच मेथी दाना और इसके बाद मिलाइए एक चम्मच फ्लैक्सीड यानी अलसी के बीज और आधा चम्मच कलौंजी। इन सब चीज़ों को मिलाकर इसमें दो ग्लास पानी पानी डाल के पूरी रात या पंद्रह से बीस घंटे रख दीजिए भिगो कर। अगर आपके बाल लंबे हैं तो आप इस सब चीज़ों की मात्रा क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। फिर सुबह में सुबह में आप इसको गर्म करने रख दीजिए। इसमें एक उबाल आ जाए, फिर गैस मीडियम कर दीजिए और इसे पंद्रह मिनट, बारह से पंद्रह मिनट तक उबलने दीजिए। जब आप इन सब चीज़ को उबालने रखो, तब आपको इसमें दो चीज़ें और मिलानी है। आठ से दस पुदीना लीव्स और आठ से दस कड़ी लीव्स। दोनों है तो आप दोनों मिला सकते हो, अगर दोनों नहीं है तो आपको एक चीज़ भी मिला मिला सकते हो। फिर इसे उबालिए। उबलने के बाद इसे ठंडा होने दीजिए। ठंडा होने के बाद इसे अपने हाथों से पूरी तरह से एकदम मसल मसल के छान लीजिए और फिर इसे छान के आप इसे छानने के बाद इसे इसमें थोड़ा और पानी मिला के वापस उसका जितना एक्स्ट्रा एक्सट्रैक्ट बचा हुआ है वापस उसे हाथ से मसल मसल के और अलग बर्तन में इकट्ठा कर लीजिए। ऐसा दो बार करने से सारी चीज़ों का अर्क अच्छे से निकल जाए। फिर इसे अपने बालों में जैसे आप नॉर्मल shampoo करते हैं वैसे ही कर लीजिए और इसे अपने बालों, पूरे बाल गीले करके इसमें थोड़ा थोड़ा अपनी जड़ों से पूरे बालों में लगा लीजिए और अपने फिंगर टिप से थोड़ा मसाज कीजिए एक से दो मिनट तक। और फिर इस shampoo को आप चार से पाँच मिनट सिर में ही रहने दीजिए, आप वेट कीजिए। बस पाँच मिनट के बाद सिर धो लीजिए। इसमें आपको, इसके बाद आपको कंडीशनर करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी और इसके एक बार के यूज़ से ही आपको आपके बालों में अच्छा डिफरेंस मिलेगा और आपको ये पसंद भी बहुत आएगा। आप इसे ऑयल वाले बालों में भी लगा सकते हैं और इसे आप स्टोर भी कर सकते हैं। अगर आप ज़्यादा बना रहे हैं तो आप इसे छः से सात दिन फ्रिज में स्टोर भी कर सकते हैं। ये बिल्कुल herbal है और natural है और इसके आपको बहुत फ़ायदे मिलेंगे। आप एक बार यूज़ करेंगे तो आपको खुद डिफरेंस महसूस करेंगे। मेरे कहने पे मत जाइए, आप खुद ट्राई कीजिए, फिर मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको कैसा लगा। बस तो यही था वीडियो। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.